हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल aspirants live में। आज की जो क्लास है वह static gk की क्लास है, जिसमें मैं आपको 30 ऐसे क्वेश्चन करवाऊंगी जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। लेकिन मैं उससे पहले आपको बताऊंगी कि aspirants live आपके लिए दो बम्पर बैच लेके आई है, एक योगदान बैच और एक महाशक्ति बैच। योगदान बैच में आपका बिहार एसएससी इंटर लेवल का जो भी सिलेबस है वो कंप्लीट कराया जाएगा और दरोगा मतलब महाशक्ति बैच में bihar daroga का जो बैच है उसमें आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट कराया जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि इन ये दोनों बैच जो है वह आपका बाइलिंगुअल चलेगा, हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में, जिसमें आपको 1000 प्लस घंटे की लाइव क्लास, सिलेक्शन देने में expert teachers, board PDF, recorded class जो कि अनलिमिटेड होगा, chapter wise notes, books and PDFs और साथ में डाउट क्लास भी आपको मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि यह आपको मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से और देखते हैं कि हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। हमारा पहला क्वेश्चन है कि मद्रास में रैयतवारी पद्धति को किसने प्रारंभ किया था? ऑप्शन है आपका Lord Lord Cornwallis, Thomas Munro, Lord William Bentinck या फिर लॉर्ड वेलेजली। आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? Option B, Thomas Munro. Thomas Munro जो थे वो 1802 में मद्रास के कौन थे? तत्कालीन गवर्नर जनरल थे। कौन? तो थॉमस मुनरो। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि किसने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन की घटना का प्रारंभ धर्म के संघर्ष के रूप में हुआ था और उस घटना का अंत स्वतंत्रता संग्राम के रूप में हुआ? ऑप्शन है आपका doctor S N Sen, Ashok Mehta, B D Savarkar या फिर डॉक्टर आर सी मजूमदार। आपका इसका राइट आंसर क्या है? Doctor S N Sen. लेकिन मतलब कुछ ऐसे इतिहासकार थे जिन्होंने बोला था कि अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति है वह भारत का प्रथम भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है, स्वतंत्रता संग्राम है। तो ये किन्होंने बोला था? तो ये आपके बोले थे बी डी सावरकर ने। कौन बोले थे? तो ये आपके बोले थे बी डी सावरकर ने। डिजराइली जो थे ये भी एक इतिहासकार थे, इन्होंने बोला था कि यह राष्ट्रीय विद्रोह था। डिजराइली बोले थे कि यह क्या है, यह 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 एक जो है, यह एक राष्ट्रीय विद्रोह है। ठीक है, सर जॉन लॉरेंस ने बोले थे, सर सर जॉन लॉरेंस ने बोला था, सर जॉन लॉरेंस ने बोला था कि पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। क्या बोले थे इन्होंने कि यह जो अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति था वह क्या था? पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। ठीक है, अगला सवाल है हमारा कि पाटलिपुत्र में बुलाई गई प्रथम जैन संगति के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है आपका वसुमित्र, स्थिरमति, स्थूलभद्र या फिर सूदमन। तो कौन थे भाई? तो वो थे आपके स्थूलभद्र। कितने कितने जैन संगति हुए थे आपके? तो दो जैन संगति जो है वह हुए थे। कितने जैन संगति हुए थे आपके? दो जैन संगति हुए थे, दो जैन संगति हुए थे। पहला जो हुआ था वह आपका 300 ईस्वी पूर्व में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में। इसके अध्यक्ष कौन थे भाई? तो स्थूलभद्र थे। कौन थे? स्थूलभद्र थे। दूसरा जो है वह आपका कब हुआ था? तो यह आपका हुआ था छठी शताब्दी में। कब हुआ था? छठी शताब्दी में। कहाँ हुआ था यह आपका? तो यह जो आपका है यह आपका हुआ था गुजरात में, गुजरात में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे आपके क्षमा श्रवण, क्षमा श्रवण। तो दो जैन बौद्ध संगत, जो दो जैन संगति का जो है वह प्रमाण मिला था। जो पहला जो हुआ था वह 300 ईसा पूर्व हुआ था। कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र में। अध्यक्ष कौन थे? तो स्थूलभद्र। और दूसरा हुआ था छठी शताब्दी में। कहाँ हुआ था? तो गुजरात में हुआ था और इसके अध्यक्ष थे क्षमा श्रवण। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि 1922 ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है आपका C R Das, S P Sinha, doctor Rajendra Prasad या फिर रास बिहारी बोस। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? सी आर दास। बिहार में कितनी बार टोटल जो है वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? तो बिहार में जो है टोटल दो बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। कितनी बार हुआ था? दो बार हुआ था। पहला जो हुआ था वह आपका हुआ था 1912 में। कहाँ हुआ था? तो बांकीपुर में।
और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो भाई आर एन मधोलकर। कौन थे? आर एन माधोलकर। ठीक है, दूसरा जो है वह आपका हुआ था 1922 में। कहाँ हुआ था? तो गया में हुआ था। और इसके अध्यक्ष कौन थे आपके? तो सी आर दास। कौन थे? सी आर दास। अगला सवाल है कि निम्न में से सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, इनमें इन चारों में से जो है वह सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? हिमालय, आल्प्स, रॉकी या फिर हिंदू कुश। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? रॉकी। सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन है? तो रॉकी। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि काल एक प्रकार की निर्मित संरचना है। काल जो है वह एक प्रकार की निर्मित संरचना है, तो मतलब कहाँ से है? ठीक है, दक्षिण अफ्रीका की है, दक्षिण अमेरिका की है, पूर्वी यूरोप की है या फिर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की है। तो ये कहाँ की है भाई? ये है आपकी दक्षिणी अफ्रीका की, मतलब ऑप्शन ए जो है आपका इसका राइट आंसर है। यहाँ के जो जनजाति थे वह न दक्षिणी अफ्रीका के जो जनजाति थे वह क्या बनाते थे? झोपड़ी नुमा घर बनाते थे। क्या बनाते थे? झोपड़ी नुमा घर बनाते थे, जिन्हें क्या बोलते थे? क्राल। ठीक है, नेक्स्ट सवाल है हमारा कि कौन सा वैश्विक सम्मेलन ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जनों में कमी के लिए आयोजित वैश्विक समझौते की दिशा में पहला कदम था? ऑप्शन है आपका वियना, जो कब हुआ था? 1985 में, मॉन्ट्रियल 1987 में, रियो 1982 में, क्योटो 1997 में। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? Option D. आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर जाने से पहले हम देखेंगे कि aspirants live जो है आपके लिए दो बैच लेके आई है, योगदान बैच और महाशक्ति बैच। योगदान बैच जो है वह बिहार एसएससी इंटर लेवल में जो सिलेबस है आपका वो पूरा का पूरा यहाँ पे कवर कराया जाएगा, और महाशक्ति बैच में जो है वह bihar daroga का जो बैच है वह सिलेबस है आपका वो पूरा का पूरा कंप्लीट कराया जाएगा। दोनों बैच जो है वह बाइलिंगुअल चलेगी, हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में। इसमें जो है आपको 1000 प्लस घंटे की लाइव क्लास, सिलेक्शन देने में expert teachers, board PDF, recorded class जो कि अनलिमिटेड है, chapter wise notes, books and PDF और डाउट क्लास जो है आपको मिल रहा है। सबसे बड़ी बात है कि आपको ये इतने सारे चीज़ कितने में मिल रहे हैं? तो दो सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहे हैं। हम चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखेंगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे शुष्क रेगिस्तान है। विश्व का जो सबसे शुष्क रेगिस्तान है वह कौन सा है? सहारा है या फिर सोनोराना है या फिर टकलामकान है या फिर आटाकामा है? तो कौन है भाई? आटाकामा। आटाकामा मरुस्थल जो है दक्षिणी अफ्रीका में अवस्थित है। कहाँ पे ये अवस्थित है? दक्षिणी अफ्रीका में।
दक्षिणी अफ्रीका में जो है यह अवस्थित है। यह जो है यह एक एक प्रकार का क्या है? शुष्क पठार है। क्या है यह? एक प्रकार का शुष्क पठार है। ठीक है, हम चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुमालपल्ले खदान जिस जिसे दुनिया का सबसे बड़ा यूरेनियम का भंडार माना जाता है अवस्थित है। ठीक है, यूरेनियम का जो भंडार माना जाता है किसको? तुमालपल्ले को। तो ये खदान जो है कहाँ पे अवस्थित है? ऑप्शन है आपका आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, कर्नाटक में या फिर केरल में। तो ये कहाँ पे अवस्थित है भाई? ये अवस्थित है आपका आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि जवाहर सुरंग का निर्माण निम्न में से किस दर्रे के अंतर्गत किया गया है? ऑप्शन है आपका सिपकीला, बनिहाल दर्रा, बारालाचाला या फिर रोहतांग दर्रा। तो ये किस दर्रा के अंतर्गत किया गया है आपका? तो इसका आपका राइट आंसर क्या हो गया? बनिहाल दर्रा। यह सुरंग हिमालय के पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला में अवस्थित है। कहाँ पे है यह? हिमालय के पीर पंजाल श्रृंखला में। हम चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डक्कन ट्रैप पठार का गठन किस काल में हुआ था? ऑप्शन है आपका टर्शियरी, पर्मियन, क्रिटेशियस या फिर ट्राइसिक। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर है। यह भारत के आठ राज्यों में स्थित है। यह भारत के कितने राज्यों में स्थित है भाई? तो ये भारत के आठ राज्यों में स्थित। अगला सवाल है, पश्चिमी घाट उत्तरी पूर्वी क्षेत्र की पहाड़ियों और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में पाए जाने वाले वनों को चुनिए। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? आपका इसका राइट आंसर है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सा बिहार के भूगर्भीय इतिहास में सबसे नवीनतम है? सबसे नवीनतम जो है वह कौन सा है भूगर्भीय इतिहास में? ऑप्शन है आपका दक्षिण पूर्व का झारखंड क्षेत्र, हिमालय क्षेत्र, बिहार का मैदान या फिर दक्षिण अमेरिका का क्षेत्र। तो कौन सा भाग है?
आपका बिहार का मैदान। ऑप्शन सी जो आपका वह इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी या भांगुर बिहार के निम्न में से किस क्षेत्र में पाई जाती है? ऑप्शन है आपका पटना और गया, पूर्णिया और गया, पूर्णिया और पटना, या फिर दरभंगा और पूर्णिया। तो कहाँ पाई जाती है यह? यह आपका पाई जाती है पटना और गया में। तो ऑप्शन ए जो है आपका इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है कि भारत में न्यायिक पुनर्विलोकन का आधार है। ऑप्शन है आपका कानून की उचित प्रक्रिया, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया, कानून का शासन, या फिर संसद द्वारा स्थापित प्रक्रिया। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? आपका इसका राइट आंसर हो गया कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ऑप्शन बी जो है आपका इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है कि भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। भारत में जो राष्ट्रपति का चुनाव है वह कैसे किया जाता है? राज्यसभा द्वारा किया जाता है, भारत की जनता द्वारा किया जाता है, या संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा, या फिर संसद व राज्य विधानसभाओं द्वारा। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन डी, संसद व राज्य विधानसभाओं के द्वारा। राष्ट्रपति का जो चुनाव है, वैसे सब हम सभी लोग बच्चा जान रहे होंगे कि राष्ट्रपति का चुनाव जो है वो कैसे किया जाता है? एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। ठीक है, हम चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला सवाल है कि संविधान द्वारा केंद्रीय सरकार की कार्यपालिका शक्ति निहित की गई है। संविधान में, राष्ट्रपति में, राज्यपाल में, या फिर प्रधानमंत्री में। तो कहाँ की गई है? राष्ट्रपति में। ऑप्शन बी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट सवाल है कि भारत में महिलाओं के लिए किस राजनीतिक संस्था में स्थान आरक्षित? ठीक है, ऑप्शन है आपका पंचायती राज, राज्य विधानसभा, राज्यसभा या फिर लोकसभा। तो आपका किस मतलब भारत में महिलाओं के लिए जो है राजनीतिक संस्था में स्थान आरक्षित कहाँ है? पंचायती राज में। इसको मान्यता जो है वह 2009 में, उस टाइम प्रधानमंत्री कौन थे? तो डॉक्टर मनमोहन सिंह। इन्होंने तैंतीस तैंतीस परसेंट से कितना कर दिया था? 50 परसेंट जो आरक्षण वो पंचायती राज में कर दिया था। तो ऑप्शन ए जो है आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। अगला सवाल है कि व्यवस्थापिका के रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए होने वाले विशेष चुनाव को कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? आम चुनाव कहते हैं, उपचुनाव कहते हैं, या मध्यावधि चुनाव कहते हैं, या जनमत संग्रह कहते हैं। अब क्या कहते हैं देखते हैं। तो इसको कहते क्या है? उपचुनाव कहते हैं। तो ऑप्शन बी जो है आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। हम चलेंगे अपने अगले सवाल पे। हमारा अगला सवाल है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रारंभ हुआ था। सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो है वह कब प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन आपका दिया हुआ है 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को, 2 अक्टूबर 2016 या फिर 2 अक्टूबर 1959 को। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? आपका इसका राइट आंसर है 2 अक्टूबर 1952 को जो है वो सामुदायिक सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो है वो प्रारंभ हुआ था। तो क्या हो गया बच्चा इसका राइट आंसर आपका हो गया ऑप्शन ए। अगला सवाल है कि सिंचाई व अन्य प्रयोजन प्रयोजनों के लिए जलापूर्ति के जरिए एक नहर प्रणाली द्वारा सेवित क्षेत्र को डैश कहा जाता है। कमान क्षेत्र कहा जाता है, शुद्ध बोया हुआ क्षेत्र कहा जाता है, शुद्ध सिंचित क्षेत्र कहा जाता है या फिर सकल सिंचित क्षेत्र कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? कमान क्षेत्र कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है आपका इसका राइट आंसर है। अगले सवाल की ओर जाने से पहले हम देखेंगे कि aspirants live जो है वह आपके लिए दो धमाकेदार बैच लेके आई है, योगदान बैच और महाशक्ति बैच। योगदान बैच में जो है आपका वह बिहार एसएससी इंटर लेवल का जो सिलेबस है वो कंप्लीट कराया जाएगा और महाशक्ति बैच में bihar daroga का जो सिलेबस है वो कंप्लीट कराया जाएगा। दोनों बैच जो है वह आपका हिंदी और अंग्रेजी माध्यम बाइलिंगुअल चलेगी, जिसमें आपको 1000 प्लस घंटे की लाइव क्लास, सिलेक्शन देने में expert teachers, board PDF, recorded class जो कि अनलिमिटेड होगा, चैप्टर वाइज नोट्स और बुक्स एंड पीडीएफ, और साथ में आपको डाउट क्लास भी मिलेगा, वो भी मिनिमम फी कितना, तो दो सौ निन्यानवे रुपये में। हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला सवाल है कि जब कोई नदी पहाड़ी से निकलती है तथा सभी दिशाओं में बहती है तो इस अफवाह पैटर्न को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? केंद्राभिसारी, जाली या फिर द्रुमाकृति या फिर अर्धव्यास। तो क्या कहा जाता है बच्चा? अर्धव्यास कहा जाता है। तो ऑप्शन डी जो हो गया आपका, इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। अगला सवाल है हमारा कि सीमाओं का निर्माण तब होता है जब प्लेट आपस में टकराती है और एक प्लेट दूसरी को नीचे धकेल देती है। ठीक है, ऑप्शन है आपका अभिसारी, रूपांतर या कि यानी ट्रांसफॉर्म या फिर महाद्वीपीय या फिर अपसारी। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? अभिसारी। ऑप्शन ए जो आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। अगला सवाल है कि मोहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ इक्यानवे में तावर हिंद भटिंडा पर आक्रमण किया, जो डैश के लिए एक महत्वपूर्ण सामरिक केंद्र था। ऑप्शन है आपका महाराणा प्रताप सिंह, हेमचंद्र विक्रमादित्य, पृथ्वीराज चौहान या फिर राणा कुंभा। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? पृथ्वीराज चौहान। ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है।
कि भारतीय संविधान की किस अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के अंतर्गत संघ और राज्यों की शक्तियों का विभाजन किया गया है? ऑप्शन है आपका चौथी अनुसूची, पहली अनुसूची, सातवीं अनुसूची या फिर तीसरी अनुसूची। तो किस सूची में किया गया है? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची को के अंतर्गत संघ और राज्यों की जो शक्तियों हैं उनका विभाजन जो है वह कहाँ किया गया है? तो सातवीं अनुसूची में किया गया है। तो ऑप्शन सी जो क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। अगला सवाल है हमारा कि अशोक राजाज्ञा के अनुसार राजा बनने के कितने वर्षों बाद अशोक ने कलिंग के साथ युद्ध छेड़ा था? ऑप्शन है आपका पांच, आठ, छह या फिर सात। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? आठ वर्षों के बाद जो है अशोक ने कलिंग के साथ अपना युद्ध छेड़ा था। तो ऑप्शन बी जो क्या हो गया राइट, इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि निम्न में से किस भारतीय वन अधिनियम को निरस्त करने के उपरांत भारतीय वन अधिनियम 1927 को लागू किया गया था? ऑप्शन है आपका भारतीय वन अधिनियम 1882, भारतीय वन अधिनियम 1992, भारतीय वन अधिनियम 1865 या फिर भारतीय वन अधिनियम 1878। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया बच्चा? Option D. अगला सवाल है कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपका मलेशिया, जापान, सिंगापुर या फिर स्विट्जरलैंड। तो कहाँ स्थित है आप, इसका मुख्यालय आपका मलेशिया में स्थित है। इसका जो है स्थापना जो वह कब हुआ था? इसका जो स्थापना है वह हुआ था आपका 5 जुलाई 1934 में। नेक्स्ट सवाल है हमारा, अगले सवाल की ओर जाने से पहले देखेंगे कि aspirants live आपके लिए दो धमाकेदार बैच लेके आई है, योगदान बैच और महाशक्ति बैच। योगदान बैच में आपको बिहार एसएससी इंटर लेवल में जो भी सिलेबस है वो आपको कंप्लीट कराया जाएगा और महाशक्ति बैच में जो है वो आपका bihar daroga का जो सिलेबस है वो सारा का सारा कंप्लीट कराया जाएगा। दोनों बैच जो है वह आपका हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में चलेगी, मतलब बाइलिंगुअल चलेगी, जिसमें आपको 1000 प्लस घंटे की लाइव क्लास, सिलेक्शन देने में expert teachers, board PDF, recorded class, chapter wise notes, books and PDF जो है वो आपको देख, साथ में आपको एक डाउट क्लास भी मिलेगा, एक नहीं मतलब डाउट क्लास आपको मिलेगा, वो भी सबसे कम फी दो सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। अगला सवाल है हमारा कि अशोक के शासनकाल के प्रमुख आयोजनों में से एक 250 ईसा पूर्व में राजधानी पाटलिपुत्रा में बौद्ध परिषद का आयोजन था, तो वह कौन सा था? पहला था, पहली बौद्ध संगति थी, चौथी बौद्ध संगति थी, तीसरी बौद्ध संगति थी या फिर दूसरी बौद्ध संगति थी। तो बच्चा कौन सी बौद्ध संगति थी? तीसरी बौद्ध संगति थी। ऑप्शन सी जो आपका इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है आपका कि निम्न में से कौन सी पहली भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी थी जिसने ओलंपिक में दो स्पर्धाओं मिश्रित युगल और महिला युगल के लिए पात्रता प्राप्त की थी? ऑप्शन है आपका पीवी सिंधु, साइना नेहवाल, ज्वाला गुट्टा या फिर अश्विनी पोनपप्पा। अश्वनी पोनप्पा, ठीक है। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया बच्चा? ऑप्शन सी ज्वाला गुट्टा।